बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है वोकेबलरी बिल्डिंग स्किल का second part, use word formation rule for enhancing vocabulary. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक तो इसमें Word Formation के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि Morphology के बारे में पढ़ेंगे, और फिर हम पढ़ेंगे Word Formation रूल जो कि आपकी वोकेबलरी बढ़ा सकते हैं। ये टॉपिक लिया है मैंने Commuincation skill से। Commuincation skill के अंदर वोकेबलरी बिल्डिंग स्किल के ऊपर हम काम कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम इसको थॉरली डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि Morphology क्या होती है। Morphology बेसिकली स्टडी है कि वर्ड्स कैसे बनते हैं, Morphology की classification क्या है, बाउंड और Free Morpheme क्या होते हैं, उसके बाद रूट और स्टेम क्या होता है वर्ड के अंदर, और फिर हम देखेंगे फॉर्मेशन, यानी कि वर्ड को किस तरीके से फॉर्म किया जा सकता है, क्या इसका प्रोसेस है इंग्लिश लैंग्वेज में। ये सारे प्रोसेसेस जो हैं वो Word Formation के लिए यूज़ होते हैं। इनको एग्जाम्पल के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ डिटेल में देखेंगे, और यही वो प्रोसेसेस हैं जिसकी वजह से आपकी वोकेबलरी बढ़ सकती है। सबसे पहले Morphology को डिस्कस करते हैं। Morphology जो लफ्ज़ है ये ग्रीक ज़बान का है और इसके अंदर लफ्ज़ जो मॉर्फ आधा लफ्ज़ है इसका मतलब होता है शेप या फॉर्म। उसके बाद लॉजी जो होता है ये स्टडी ऑफ समथिंग, यानी कि मॉर्फ का मतलब है शेप और फॉर्म, और स्टडी का मतलब है, स्टडी ऑफ समथिंग का मतलब है कि वर्ड की स्टडी को, यानी कि फॉर्म की स्टडी, जो वर्ड की फॉर्म है उसकी स्टडी को Morphology कहते हैं। Linguistics के अंदर इसको इस तरह डिफाइन किया जा सकता है कि scientific study of form and structure of words in a language. Morphology के अंदर हमारे पास स्मॉलेस्ट यूनिट होता है morpheme. Morpheme is the smallest meaningful and such unit which is grammatically correct in any language. ऐसा सेट ऑफ वर्ड जो कि स्मॉलेस्ट हो, मीनिंगफुल हो और ग्रामर के लिहाज से लैंग्वेज में फिट आता हो, उसको Morpheme कहते हैं। मॉर्फोलॉजिस्ट यानी कि जो स्टडी करते हैं Morphology को, उनका ज़्यादातर फोकस यही होता है कि लफ्ज़ों को किस तरह चीदा चीदा करके, उसके पार्ट्स में डिवाइड करके, उसको कॉन्स्टिट्यूएंट में डिवाइड करके, उसको छोटे छोटे स्मॉलर यूनिट में डिवाइड करके ऐसे पढ़ा जाए कि इंडिविजुअल पार्ट की अहमियत हर तरह से आपको समझ आ सके, इंडिविजुअल पार्ट की अहमियत आपको हर तरह से समझ आ सके। अब Morpheme की तरफ चलते हैं और उसकी classification की तरफ चलते हैं। Morpheme जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्मॉलेस्ट यूनिट है, ग्रामेटिकल यूनिट है। इसकी वैल्यू इस तरह से आप ले सकते हैं कि जब ये सिंगल मायने कन्वे कर रहा हो। अब यहाँ पर हमारे पास वर्ड मौजूद है जिसके अंदर तीन मिनिमल पेयर यानी कि तीन Morpheme मौजूद है। जैसे कि ये वर्ड टूर है जिसका मतलब घूमना फिरना होता है, ये एक मिनिमल यूनिट है यानी कि एक Morpheme है। I S T जो है किसी भी पर्सन को आइडेंटिफाई करता है। एस यहाँ पे जो हमारे पास मौजूद है ये बताता है प्लूरैलिटी को कि एक से ज़्यादा लोग हैं। तो ये ऐसा एस इवन सिंगल जब इस तरह वर्ड के साथ लगेगा तो वो एक अपना ग्रामेटिकल फंक्शन रखता है, इसकी बिना पर वो एक Morpheme है।
Morpheme की दो टाइप होती हैं, Free Morpheme होता है और Bound Morpheme होता है। Free Morpheme वो Morpheme होता है जो अकेले स्टैंड करता है, इंडिपेंडेंट होता है, जैसे कि मैन, बॉय, गर्ल। अब मैन के अंदर तीन फोनीम यानी कि तीन साउंड के यूनिट मौजूद हैं, लेकिन जब तीन साउंड के यूनिट इकट्ठे होकर एक लफ्ज़ बना देते हैं जो कि मीनिंग कन्वे कर रहा है, ग्रामर के हिसाब से ठीक है और अकेले स्टैंड कर रहा है, तो वो Free Morpheme. बेतहाशा लफ्ज़ इसके अंदर आ सकते हैं। Free Morpheme की फर्दर दो टाइप हैं, जिसके अंदर लेक्सिकल Morpheme यानी कि वर्ड Morpheme और ग्रामेटिकल Morpheme जो ग्रामर के हिसाब से ठीक Morpheme होते हैं। लेक्सिकल Morpheme वो Morpheme होते हैं जो ऑर्डिनरी वर्ड्स होते हैं, नाउन हो सकते हैं, वर्ब हो सकते हैं, एडजेक्टिव हो सकते हैं, जैसे कि पेन, रीड, क्विकली। ये वो न हैं जो नाम के तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं या ये वो वर्ड के तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके अलावा ग्रामेटिकल Morpheme वो Morpheme होते हैं कि जो ग्रामर के रूल्स की वजह से मौजूद होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये जो एस मौजूद था जो प्लूरैलिटी को शो कर रहा था, ये ग्रामर के एक रूल को शो कर रहा है। एक सिंपल सा फोनीम है, एक सिंपल सा अल्फ़ाबेट है, लेकिन यहाँ पे एज अ Morpheme इसलिए एक्ट कर रहा है क्यों, ग्रामर की वजह से कर रहा है। तो ग्रामेटिकल मॉर्फीम्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर ऑक्सिलरी वर्ब आते हैं, डिटरमाइनर्स आते हैं, प्रपोजिशन आती हैं, उसके अलावा कंजक्शंस आते हैं। Bound Morpheme कौन से Morpheme होते हैं? Bound Morpheme ऐसे Morpheme होते हैं जो इंडिपेंडेंटली या अकेले स्टैंड नहीं करते, उनको फंक्शन परफॉर्म करने के लिए कोई साथ अपने एक और Free Morpheme चाहिए होता है या फिर कोई रूट वर्ड चाहिए होता है। ये वो Morpheme, इनकी यहाँ पे एग्जांपल लिखी हुई है कि लेस, मेंट, अन, ली। जैसे क्विकली में एल वाई जो लगा हुआ है ये एक Bound Morpheme है, उसके साथ क्विक लगेगा तो वो अपना मायने कन्वे करेगा। अब रूट और स्टेम क्या होता है? रूट बेसिकली Free Morpheme होते हैं, ऐसे Morpheme जो कोई ना कोई बात कन्वे कर सकें, प्रॉपर एक अपना मीनिंग रखते हो, इंडिपेंडेंटली स्टैंड कर सकते हैं, वो रूट है। और जैसे ही उसके साथ कोई Bound Morpheme अटैच किया जाता है तो वो स्टेम बन जाता है। नेक्स्ट देखते हैं वर्ड जो हमारा मेन टॉपिक है वो है Word Formation Process. Morphology को मैंने और भी डिफरेंट वीडियोस में थॉरली एक्सप्लेन किया हुआ है, आराम से रिलैक्स होके आप वो भी देखिएगा, उससे आपको Morphology ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ आएगी। अगर Word Formation Process हम लैंग्वेजेस के अंदर देखें तो इस तरह के मौजूद हैं कि etymology, coinage, borrowing, compounding, blending, clipping, Backformation, conversion, acronyms, derivation, infixes and reduplication. सबसे पहला जो प्रोसेस मेरे पास मौजूद है वो Etymology है। Etymology एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम ये देखते हैं कि जो लफ्ज़ है वो असल में आया कहाँ से था। Etymology जो लफ्ज़ है ये लेटिन और ग्रीक ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है ओरिजिनल फॉर्म या फिर स्टडी ऑफ ओरिजिनल फॉर्म। तो Etymology एक ऐसा प्रोसेस है इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर जिसमें हम तमाम लफ्ज़ जो कि अपनी एक हिस्ट्री रखते हों और पुराने हों उनको कलेक्ट करते हैं, उनको एनालाइज करते हैं, उन पे फोकस करते हैं, क्योंकि वो लफ्ज़ अपनी तारीख़ में एक हैसियत रखते हैं। बजाय इसके कि हम नए लफ्ज़ निकालें नई ज़बान लेके आएँ। हम पुराने लफ्ज़ों को उनकी जो शेप है, उनका जो मीनिंग है, उस पर फोकस करते हैं कि पहले लोग क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे, वही आज की लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं। Coinage एक टर्म है। Coinage का मतलब होता है कि नया वर्ड फॉर्म करना, नए वर्ड को ईजाद करना, इन्वेंशन। जब कोई नई टर्म, नया वर्ड ईजाद किया जाता है तो उसको Coinage कहते हैं। ये किसी भी फील्ड में हो सकता है, स्पेशली आईटी की फील्ड में होता है। जब भी कोई नई मेडिसिन बनती है, नया रोबोट बनता है, नई एप्लीकेशन बनती है, उसका नया नाम रखा जाता है, यानी कि Coinage किया जाता है। ऐसे लफ्ज़ जो कि किसी पर्सन के लिए नए वर्ड निकाले जाएं या प्लेसेस के लिए नए वर्ड निकाले जाएं, उन्हें इफोनिम्स कहते हैं। जैसे कि वर्ड सैंडविच जो है एटीन सेंचुरी में निकाला गया था। इसके बाद Borrowing. Borrowing एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम मुख्तलिफ़ ज़बानों के लफ्ज़ उधार लेते हैं अपनी ज़बान के अंदर। जैसे हम Urdu लैंग्वेज बोलने वाले हैं, लेकिन हम वर्ड पिज़्ज़ा इस्तेमाल करते हैं कि आज पिज़्ज़ा खाना है। अब पिज़्ज़ा इटालियन वर्ड है। जब ये इटालियन वर्ड है, हमने क्या किया हुआ है, इसको बोरो किया हुआ है। इसी तरह हम बोलते हैं कि हम हॉस्पिटल से आ रहे हैं, हॉस्पिटल से जा रहे हैं। हॉस्पिटल इंग्लिश ज़बान का लफ्ज़ है और इसे हम अपनी ज़बान में इस्तेमाल करते हैं। तो क्या कर रहे हैं हम, Borrowing कर रहे हैं। जब जब किसी और ज़बान का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं तो उसे Borrowing कहते हैं। इसके बाद Compounding आता है। Compounding होता है जब दो लफ्ज़ों को साथ मिला के नया तीसरा लफ्ज़ बना लिया जाता है तो उसको Compounding कहते हैं। जैसे कि दो लफ्ज़ बुक और केस को जब मिलाया तो बुक केस बन गया, सन और बर्न को मिलाया तो एक फिनोमेना सन बर्न बन गया। इसी तरह टेक्स्ट और बुक को मिलाया तो टेक्स्ट बुक बन गया। Blending. Blending एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके अंदर दो सेपरेट लफ्ज़ों को मिलाया जाता है, एक नई टर्म बनाई जाती है, लेकिन कुछ इस तरीके से उनको मिलाया जाता है कि वो एक दूसरे के अंदर मिक्सचर सा लगता है। यानी कि जो दो लफ्ज़ मिलाए जा रहे हैं उनके कुछ अल्फाज, कुछ अल्फ़ाबेट्स ख़त्म करके नया वर्ड बनाया जाता है। वो वर्ड्स जो मिल रहे होते हैं वो सेम नहीं रहते। जैसे स्मोक और फॉग को मिला के स्मॉग बना लिया गया था। अब आप देख सकते हैं कि इसका एस एम लिया गया है और इसका ओ जी लिया गया है, यानी कि कुछ वर्ड कट भी किए हैं और नया वर्ड बनाया है। इसी तरह लंच, ब्रेकफास्ट और लंच को मिलाया तो ब्रंच बन गया, कैमरा और रिकॉर्डर को मिलाया तो कैम रिकॉर्डर बन गया। नेक्स्ट प्रोसेस जो मेरे पास है वो है Clipping. Clipping एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर लफ्ज़ों को रिड्यूस करके नया लफ्ज़ बनाया जाता है या फिर उसी वर्ड को रिप्रेजेंट किया जाता है शॉर्ट फॉर्म में। इस प्रोसेस को Clipping कहते हैं। इसके अंदर वर्ड के अंदर मौजूद सेलेबल्स को कम किया जाता है। अंदर मौजूद जो वर्ड्स होते हैं उनके सेलेबल्स कम किए जाते हैं। जैसे कि ये एडवर्टाइजमेंट, अब ये चार सेलेबल मौजूद हैं तो इसके अंदर ये इसको शॉर्ट कर दिया, ए डी ऐड कर दिया। इसी तरह एग्जामिनेशन एक बहुत लंबा लफ्ज़ है, इसको एग्ज़ाम कर दिया। ऐसे बहुत सारे लफ्ज़ जो होते हैं उनको छोटा कर दिया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रोसेस जो मेरे पास मौजूद है वो है Backformation का। Backformation एक ऐसा रिडक्शन का प्रोसेस है जिसके अंदर आप किसी भी वर्ड को जो कि कैटेगरी उसकी चेंज कर दी जाती है। जैसे वर्ड आपके पास नाउन मौजूद हो, आप उसको रिड्यूस करें तो वो आपके पास वर्ब बन जाए।
एक तो लफ्ज़ छोटा हो गया, दूसरी बात कि उसकी ग्रामेटिकल कैटेगरी चेंज हो गई, इसको Backformation कहते हैं। मिसाल के तौर पे आपके पास एक वर्ड मौजूद है एडिट। एडिट होता है किसी भी चीज़ में तरमीम करना और एडिटर उस तरमीम करने वाले को कहते हैं। अब यहाँ पे एडिट का लफ्ज़ जब एडिटर में चेंज होगा या एडिटर का लफ्ज़ एडिट में चेंज होगा तो क्या होगा, एक तो ग्रामेटिकली कैटेगरी, कैटेगरी नाउन से वर्ब में आ रही है, वर्ब से नाउन में जा रही है। दूसरी बात यह कि लफ्ज़ रिड्यूस हो रहा है। Backformation से मिलता जुलता ही एक प्रोसेस है, उसका नाम है Conversion. Conversion के अंदर होता यही है कि नाउन जो है वो वर्ब या वर्ब जो है वो नाउन में बन जाता है, लेकिन रिडक्शन नहीं होती, यानी कि लफ्ज़ चेंज नहीं हो रहा होता। अब जैसे यहाँ पे एक वर्ड मौजूद है स्लीपिंग, अगर हम कहें कि she is sleeping तो यहाँ पे वर्ब के तौर पे यूज़ हो रहा है। अगर हम कहें कि sleeping is good for health तो यहाँ पे एज अ नाउन की तरह इस्तेमाल हो रहा है, तो ये Conversion है। नेक्स्ट प्रोसेस एक्रोनिम का है। एक्रोनिम का मतलब होता है कि जो भी लंबे लंबे आपके पास टर्म्स मौजूद हों उनके इनिशियल लेटर लेके एक सेट ऑफ वर्ड बना दें। जैसे कंपैक्ट डिस्क को हम आम तौर पे या बचपन से सीडी बोलते आ रहे हैं। इसी मत इसी तरह ऑटोमेटिक टेलर मशीन जो बैंक के बाहर लगी होती है जिससे हम पैसे निकालते हैं, हम उसको एटीएम बोलते हैं। पर्सनल आइडेंटिफिकेशन कोड को हम पिन बोलते हैं, हमारी लाइफ का हिस्सा बन गया। देखें पी आई एन पिन जो है वो हमने इनिशियल लेटर लिए हैं टर्म के। नेक्स्ट प्रोसेस Derivation का है। Derivation का मतलब Word Formation का ही प्रोसेस होता है, यानी कि प्रोडक्शन ऑफ न्यू वर्ड। Derivation का मतलब होता है कि जो पुराने लफ्ज़ मौजूद होते हैं उनमें एफिक्सेस ऐड किए जाएं और फिर उन एफिक्सेस की वजह से नए वर्ड मिल जाते हैं। जैसे कि हमारे पास एक वर्ड मौजूद था हैप्पी, हमने उसके साथ बस एक प्रीफिक्स अन लगाया और हमारे पास नया वर्ड मौजूद हो गया जिसको हम कहते हैं अनहैप्पी, यानी कि हैप्पी का ऑपोजिट हो गया। प्रीफिक्स और सफिक्स के अलावा Infixes भी होते हैं। Infixes वो वर्ड होते हैं जो लफ्ज़ों के बीच में आ रहे होते हैं, यानी कि अगर एक नया वर्ड हम दो चीज़ों के बीच में डाल दें तो उसको इनफिक्स कहते हैं। पहले लगाएं तो प्री है, लास्ट में लगाएं तो सफिक्स है, लेकिन अगर बीच में वर्ड के बीच में कोई नया वर्ड डालते हैं तो उसको इनफिक्स बोलते हैं। एक वर्ड है हेलेलुया, यानी कि ये हेलेलुया खुशी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अगर उसमें हम ब्लडी डाल दें, हेले ब्लडी लुया, यानी कि किसी और ज़बान का लफ्ज़ है, लेकिन आ, हम इसमें क्या बीच में एक नया ब्लडी वर्ड ऐड कर रहे हैं, नया वर्ड बना रहे हैं, यानी कि हमने अच्छी चीज़ को बुरा बना दिया। हम एक वर्ड को उसी टाइम दोबारा रिपीट करें तो वो Reduplication है। जैसे कि हम अक्सर कहते हैं बाय बाय, टाटा, यानी कि ये वो वर्ड हैं जिनके अंदर हम वर्ड को सेम वर्ड को रिपीट कर रहे होते हैं। इसी तरह Urdu ज़बान के अंदर वाह भाई वाह, ठीक है, वाह दो दफ़ा आ गया, तो ये Reduplication है। ये तमाम प्रोसेसेस जो हैं ये Word Formation Processes हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको समझ आ गई होगी। इन तमाम प्रोसेस की मदद से आप नए वर्ड जनरेट कर सकते हैं और अपनी वोकेबलरी को एनहांस कर सकते हैं। इसके अलावा आप जब भी इंग्लिश किताब पढ़ते हैं तो आप ऑलरेडी अपनी वोकेबलरी को बढ़ा रहे होते हैं। आज की वीडियो में इतना ही था। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।